Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ग्रो में आप इंटरनेशनल शेयर कैसे खरीदेंगे। Okay, so first of all अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया होगा ग्रो में तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप अपना अकाउंट ओपन कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए कि ग्रो एप्लीकेशन हमने ओपन किया और यहाँ पे अगर हम एक्सप्लोर पे भी देख पा रहे हैं तो यहाँ पे हमें यूएस स्टॉक नहीं मिल रहे। अगर हम यहाँ पे सर्च भी करें, फॉर एग्जांपल हम सर्च करते हैं यहाँ पे टेस्ला, तो टेस्ला का भी स्टॉक नहीं मिल रहा है यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे सर्च करें एप्पल के स्टॉक तो वो भी हमें देखने को नहीं मिल रहे। ओके, तो यहाँ पे हमें सिर्फ Indian stock, national stock exchange और बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जो है स्टॉक और इंडेक्स हमें देखने को मिल रहे हैं। ओके, बट यहाँ पे हमें इंटरनेशनल कोई भी स्टॉक देखने को नहीं मिल रहे। तो हम क्या करेंगे, हम ग्रो इंटरनेशनल ऐप हम सर्च करेंगे, उसके बाद हमें जो है यहाँ पे US stock scanner search and filter foreign stock, हम इस पर क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं आप लोग कि जितने भी आपके आल यूएस स्टॉक रहते हैं, इंटरनेशनल स्टॉक जितने भी रहते हैं आपके यूएस स्टॉक, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्या सर्च कर लेता हूँ, ओके एप्पल मैं सर्च कर लेता हूँ यहाँ पे। ओके, तो एप्पल आईएनसी यहाँ पे आ चुका है, ये दो सौ तीस डॉलर का प्राइस चल रहा है। अब अगर मैं सोचूँ इसको बाई करना, यहाँ पे मैं इसका पूरा डिटेल देख सकता हूँ। ओके, अब अगर मैं इसको चाहता हूँ कि मैं यहाँ से इसको बाई करूँ, ओके सो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको सिंपल ग्रो ऐप पे क्लिक करना है और all things finance right here get start पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। Because जो हमने एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं एंड्रॉयड में, आईओएस में, वहाँ पे हमें ये फीचर देखने को नहीं मिलता। बट अगर आप लोग गूगल में लॉगिन करेंगे, डेस्कटॉप में अगर आप ग्रो ऐप को चलाएंगे, ग्रो को चलाएंगे, तो वहाँ पे आपको यूएस स्टॉक के ऑप्शन मिल जाएंगे, इंटरनेशनल स्टॉक के आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। ओके, सो यहाँ से आप लोग इंटरनेशनल स्टॉक को बाय एंड सेल कर सकते हैं ग्रो में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।